सभी को सुप्रभात। RASA International SCHOOL के ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर आप सभी का स्वागत है। Class four subject Hindi literature chapter fourteen सूर्य ग्रहण पेज नंबर वन ज़ीरो सेवन। बेटा आज हम चैप्टर फोर्टीन सूर्य ग्रहण का अध्ययन करेंगे। बेटा इस चैप्टर में सूर्य ग्रहण तथा चंद्र ग्रहण के दो प्रमुख प्राकृतिक परिघटनाएँ हैं, जिन्हें हम समय समय पर घटित होते हुए देखते हैं। प्रस्तुत अध्याय में सूर्य ग्रहण की उत्पत्ति के कारणों से अवगत कराया गया है। सूर्य ग्रहण के विषय में सभी जानते हैं। यहाँ इस पाठ में बताया गया है कि सूर्य ग्रहण कब और क्यों पड़ता है। आज प्रातः से ही घर में चर्चा हो रही थी कि सूर्य ग्रहण होगा। दीपांशु यह जानने के लिए लालयत था कि यह सूर्य ग्रहण क्या होता है। उसने पहले भी कई बार इसका नाम सुना था। बस यह, वह यह जानता था कि उस समय लोग स्नान करते हैं, दान पुण्य करते हैं, पर वास्तविक रूप से सूर्य ग्रहण क्या होता है वह नहीं जानता था। प्रातःकाल उसने सूर्योदय होते हुए देखा था, पर उसे उसमें कुछ विशेषता दिखाई नहीं दी। दीपांशु के अंकल भी आए हुए थे। वे दिल्ली केंद्रीय विद्यालय में विज्ञान के प्रवक्ता हैं। उसने सोचा कि अंकल को अवश्य ही सूर्य ग्रहण के विषय में पता होगा। वह उनके पास गया और बोला, अंकल, यह सूर्य ग्रहण क्या होता है? अंकल मुस्कुराते हुए बोले, देखो बेटा, अभी नौ बजकर पैंतीस मिनट हुए हैं। एक घंटा पाँच मिनट बाद कुछ ऐसा होगा कि सूर्य का प्रकाश कम होने लगेगा और पृथ्वी पर अंधेरा छाने लगेगा। दीपांशु बोला, अंकल, ऐसा कैसे हो सकता है? सूर्य कोई विद्युत बल्ब तो है नहीं जिसे जब चाहो जला दो और जब चाहे बुझा दो। अंकल बोले, यही तो बात है इसमें। अच्छा, अब मैं तुम्हें इसके विषय में गहनता से समझाता हूँ। दीपांशु सूर्य ग्रहण के विषय में जानने के लिए बेहद उत्सुक था। अंकल ने कागज पर दो गोले बनाए, एक बड़ा और एक छोटा। वे बोले, देखो, यह बड़ा गोला सूर्य है और छोटा गोला पृथ्वी है। तुम्हें यह तो पता है कि पृथ्वी एक वर्ष में सूर्य के चारों ओर चक्कर लगाती है और साथ ही साथ अपनी धुरी पर घूमती हुई एक दिन में अपना एक चक्कर पूरा करती है।
हाँ अंकल, यह तो मैंने अपनी कक्षा में पढ़ा है, दीपांशु बोला। अब देखो सूर्य की किरणें पृथ्वी पर गिरती है। अंकल ने आगे बोलते हुए कहा, क्या तुम्हें पता है कि पृथ्वी पर दिन और रात कैसे होते हैं? हाँ, यह तो मैं जानता हूँ। सूर्य की किरणें एक बार में पृथ्वी के आधे भाग पर ही पड़ती है, विशेष आधे भाग पर अंधेरा है। पृथ्वी अपनी धुरी पर घूमती रहती है। पृथ्वी का जो भाग सूर्य के सामने होता है वहाँ दिन होता है और दूसरी ओर रात होती है। शाबाश, अंकल ने कहा। अब पृथ्वी के समीप इस छोटे गोले को देखो, यह चंद्रमा है। चंद्रमा पृथ्वी की परिक्रमा करता है। जिस प्रकार पृथ्वी सूर्य की परिक्रमा करती है, कभी-कभी यह चंद्रमा परिक्रमा करते करते पृथ्वी और सूर्य के मध्य आ जाता है। अब बताओ कि ऐसा होने पर क्या स्थिति उत्पन्न होगी? ऐसा होने पर सूर्य से आ रही उसकी किरणें पृथ्वी पर नहीं पहुँच पाएँगी। तुमने ठीक समझा। अब से एक घंटे बाद बिल्कुल यही स्थिति उत्पन्न होने वाली है। उस समय चंद्रमा परिक्रमा करते हुए पृथ्वी और सूर्य के मध्य इस प्रकार आ जाएगा कि सूर्य का कुछ भाग पृथ्वी से दिखाई देना बंद हो जाएगा। इसी को हम सूर्य ग्रहण कहते हैं। अंकल, क्या हम सूर्य ग्रहण को देख सकते हैं? दीपांशु ने पूछा। हाँ, हम सूर्य ग्रहण को देख सकते हैं, पर इसे कभी भी नंगी आंखों से देखना नहीं चाहिए। इससे आंखों को हानि होती है। फिर हम सूर्य ग्रहण को किस तरह देख सकते हैं? सूर्य ग्रहण को हम जल से भरी थाली में सूर्य का प्रतिबिंब या शीशे को काला करके अथवा टेलीस्कोप आदि से देख सकते हैं। कुछ सोचते हुए दीपांशु ने अंकल से प्रश्न किया, अंकल, कभी ऐसा भी तो होता होगा कि पृथ्वी और चंद्रमा के परिक्रमा करते समय पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के मध्य आ जाए, तब क्या स्थिति उत्पन्न होगी? अरे वाह, अब तो तुम भी अच्छा सोचने लगे। यह भी जानना जरूरी है बेटा। जब पृथ्वी चंद्रमा और सूर्य के मध्य आ जाती है, इस स्थिति में सूर्य से चंद्रमा की ओर जाने वाला प्रकाश रुक जाता है। उस समय चंद्रमा पर पृथ्वी की छाया पड़ जाती है। यह स्थिति चंद्र ग्रहण कहलाती है। अंकल ने आगे बताते हुए कहा, बेटा, सूर्य ही पृथ्वी पर जीवन का आधार है।
सूर्य की ऊष्मा से समुद्र का जल भाप बनकर ऊपर जाता है, जो बादलों का रूप लेकर वर्षा के रूप में फिर से नीचे आता है। वर्षा से अन्न उगता है, जिस पर समस्त जीव निर्भर करते हैं। वर्षा का जल ही हिम के रूप में पहाड़ों पर जम जाता है और बाद में पिघलकर नदियों में बहता है। नदियों के जल से फ़सलों की सिंचाई होती है और बिजली बनाई जाती है। दीपांशु ने घड़ी में समय देखा, सूर्य ग्रहण का समय हो गया। उसने सूर्य ग्रहण देखने के लिए एक बड़ी थाली में काला कपड़ा बिछाया, फिर उसमें जल भर दिया। बेटा, आप सभी का चैप्टर समाप्त हो गया। अब कुछ बहुविकल्पीय प्रश्न हल करते हैं। प्रातः से घर में क्या चर्चा हो रही थी? सूर्य ग्रहण की। किसकी चर्चा हो रही थी? सूर्य ग्रहण की चर्चा हो रही थी। वर्षा से क्या उगता है? अन्न, पानी, खेल, घर। वर्षा से क्या उगता है? अन्न। क्या उगता है? अन्न उगता है। अन्न आएगा इस पर। अंकल कौन से शहर से आए थे? दिल्ली, मुंबई, कोलकाता, हैदराबाद। तो बेटा वो दिल्ली से आए थे। कहाँ से आए थे? दिल्ली से आए थे। अंकल किस विषय के प्रवक्ता थे? वह विज्ञान विषय के प्रवक्ता थे। वह किसके थे? विज्ञान विषय के प्रवक्ता थे। आज के लिए इतना ही। इसके प्रश्न उत्तर आपको पीडीएफ के रूप में उपलब्ध हो जाएँगे। धन्यवाद।